नमस्कार, ज्योतिष विज्ञान के विशेष कार्यक्रम समयशास्त्र में आप सबका स्वागत है। मैं हूं पंडित शीलभूषण शर्मा। वैदिक ज्योतिष में भाग्य निर्माण के अनगिनत रहस्य भरे पड़े हैं। ज्योतिष विज्ञान वर्तमान से भविष्य तक को जानने, समझने और बेहतर बनाने का विज्ञान है। लेकिन कैसे, यही आपको बताने में लगा है यह कार्यक्रम समयशास्त्र। आज इस कार्यक्रम की खास बातों में जानेंगे समयशास्त्र समाचार और दैनिक राशिफल के अलावा बालारिष्ट के क्या हैं योग कुयोग ज्योतिषीय। बचपन में ही गर्भ के अंदर, गर्भ से बाहर आने के तीन चार साल तक बालारिष्ट के क्या हैं ज्योतिषीय योग कुयोग। और साथ ही ये जानेंगे हम समय सौभाग्य में कि अरिष्ट अगर है, बालारिष्ट है तो बचने के क्या-क्या उपाय कर सकते हैं, क्या-क्या कैसे बालारिष्ट को शमन कर सकते हैं इस अरिष्ट का। और समय ब्रह्मास्त्र में जानेंगे कि जन्म के बाद कई बार बच्चा लगातार बार पड़ता रहता है, रोते रोते उसकी सांसें फूलने लगती हैं, ऐसा अगर हो रहा होता है और बार बार होता है ऐसा, ऐसी शिकायत बार बार अभी नवजात बच्चे के साथ, नवजात शिशु के साथ में ये होता है। अगर ऐसा हो रहा है तो क्या करें, वो रामबाण उपाय है कि बच्चे की, की तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाए। हम बात करें सबसे पहले किंतु ज्योतिषीय गणनाओं पर आधारित समयशास्त्र समाचार। आज अमृत योग युक्ता पौष कृष्ण त्रयोदशी दिन और नक्षत्र के संयोग से आनंद नामक योग आज। आज अन्नप्राशन, नामकरण और नौकरी आरंभ करने के लिए, नौकरी ज्वाइन करने के लिए शुभ मुहूर्त। दक्षिण दिशा को छोड़कर अन्य दिशा की यात्रा की शुभदायी मुहूर्त। आज भगवान भोलेनाथ की प्रसन्नता देने वाला शिव प्रदोष का पावन व्रत। दोपहर ग्यारह बजकर उनसठ मिनट पर आज राहु पुनर्वसु में करेंगे प्रवेश। चार पांच जनवरी की रात शुक्र का अनुराधा में होगा प्रवेश। उत्तर भारत में अचानक मौसम परिवर्तन से बच्चों और बूढ़ों में दुष्प्रभाव के योग। इसी के साथ समयशास्त्र विस्तार से। आज अमृत योग बना हुआ है और पौष मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी है। पौष मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी, अमृत योग का बनना आज, साथ ही गुरुवार का दिन और अनुराधा नक्षत्र, इनके संयोग से आनंद नामक योग का बनना, ये दोनों आज के दिन काफी अच्छे हैं, काफी कल्याणकारी हैं। कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी है, अनुराधा नक्षत्र है, गंड योग है, गरकरण है, वृश्चिक राशि है, ये पंचांग है आज का। आज अन्नप्राशन, नामकरण और नौकरी आरंभ करने के लिए शुभ मुहूर्त आज का बहुत बढ़िया मुहूर्त है। और दक्षिण दिशा को छोड़कर किसी भी दिशा में अगर यात्रा करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा मुहूर्त है आज, बहुत अच्छा दिन बना हुआ है। आज दक्षिण की ओर दिक्शूल होता है।
आज भगवान भोलेनाथ की प्रसन्नता देने वाला प्रदोष का व्रत है। त्रयोदशी अगर प्रदोष व्यापिनी होती है तो शिव प्रदोष होता है, महीने में दो बार होता है। आज पावन व्रत है इसका। दोपहर ग्यारह बजकर उनसठ मिनट पर आज पुनर्वसु नक्षत्र में करेंगे राहु प्रवेश। आज चार पांच, कल चार बज, चार तारीख की रात जो आएगी, पांच तारीख की भोर जो होगी, शुक्र अनुराधा में करेंगे प्रवेश। और इन दोनों के स्थितियां परिवर्तन, उत्तर भारत में अचानक मौसम परिवर्तन, मौसम करवट लेगा, बच्चों और बूढ़ों के स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव पड़ने के अचानक ये जो परिवर्तन है वो दुष्प्रभावकारी हो सकता है, दुष्प्रभाव पड़ने के संकेत दे रहा है आने वाला पखवाड़ा। इसी के साथ शुरू करते हैं राशिफल आज का दैनिक और जानते हैं मेष, वृष, मिथुन और कर्क जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है। बात मेष राशि की। मेष जातकों के लिए महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति हो सके इसके लिए आवश्यक सहयोगी प्राप्त होंगे आपको। आज करियर का फील्ड बदलना चाहते हैं, क्षेत्र चुनाव करना चाहते हैं, तो ये अगर सोच रहे हैं तो फैसला हड़बड़ी में ना करें, इसके लिए पुनर्विचार कर लेना चाहिए, सोच समझकर फील्ड बदलने का फैसला लें। आज किसी भी काम में वैसे हड़बड़ी ना दिखाएं, काम की हड़बड़ी काम बिगाड़ सकती है। दुस्साहसपूर्ण कोई भी काम यानी रिस्क लेकर के ओवर कॉन्फिडेंट होकर के कोई भी काम ना करें। आज रिस्क आप ना लें। मेष राशि के जातकों की अगर हम बात करें तो मेष राशि के जातकों के लिए आज चंद्रमा अष्टम भाव में मध्य चंद्रमा है, चौदह पंद्रह अंश का हो चुका है। आज किसी भी प्रकार की हड़बड़ी नुकसानदायक हो सकती है। बात करें इसी के साथ हम वृष राशि की। वृष जातकों के लिए कारोबार में लाभकारी दिन है। रुकावटों के बावजूद लक्ष्य हासिल करेंगे। त्रिग्रही योग इस समय आपकी राशि के ठीक सामने चंद्रमा के साथ गुरु और शुभ शुक्र दोनों शुभ ग्रह बैठे हुए हैं। आज का दिन सुबह से ही शुभ समाचार लेकर आएगा आपके लिए, आपकी सलाह को महत्व मिलेगा। बस जबकि चल रहा है शनि की चल रही ढैया, आप ढैया से सतर्क रहें, वाहन आदि ठीक चलाएं, लेकिन आज दिन आपके लिए बड़ा अच्छा रहने वाला है। बात करें इसी के साथ मिथुन राशि की। मिथुन जातकों के लिए आज तनाव और परेशानी के दबाव से मुक्ति मिलेगी। शाम तक किसी अच्छे प्रोजेक्ट की शुरुआत हो सकती है आपकी। स्वाध्याय में रुचि जगेगी, आत्मविश्वास थोड़ा डगमगाएगा, आत्मविश्वास कम ना होने दें। छठे भाव में बैठा हुआ है चंद्रमा, लेकिन चूंकि कृष्ण पक्ष का है, लगभग अमावस्या का है, बिल्कुल पापी चंद्रमा है और इसलिए आपके लिए लाभदारी होगा, लेकिन अपना आत्मविश्वास डोलने ना दें। बात करें इसी के साथ कर्क राशि की। व्यावसायिक क्षेत्र में आज अच्छा सहयोगी मिलेगा।
लेकिन सम्मान में कमी की आशंका है। चंद्रमा कृष्ण पक्ष का क्षीण चंद्रमा है और इस कारण से थोड़ा सा आपका राशि पंचम भाव में, उसके बावजूद थोड़ी दिक्कत आएगी सम्मान को लेकर के। सम्मान को लेकर सतर्क रहें, व्यवहार को लेकर सतर्क रहें। धनोपार्जन का स्थिर स्रोत बनता दिखाई पड़ रहा है और आज फैसलों के लिए दूसरों पर निर्भर रहना ठीक नहीं होगा। दूसरों पर निर्भरता कम हो, अपना फैसला खुद कर सकें और सोच समझ कर करें। आज का दिन आपके लिए अगर ऐसा करते हैं तो बेहतर होगा यदि आप कर्क राशि के जातक हैं। बात करें इसी के साथ समय सूत्र की। समय सूत्र में जानेंगे बालारिष्ट के क्या है योग, योग ज्योतिषीय विमर्श क्या है। बाला रोग मतलब बचपन में ही बच्चा, नवजात शिशु, उसके बाद के कुछ दिनों तक, कुछ वर्षों तक वो बीमारी आती रहती जाती रहती है और कई बार हम जैसा चाहते हैं वैसा नहीं हो पाता और तमाम तरह के अरिष्टकारी समय बीतता है बच्चे के साथ में। शास्त्र कहता है आदवाद शाब्दात नराणाम आयुर्ज्ञातुम न शक्यते जप होम चिकित्साद्यै बाल रक्षाम तु कारयेत। बारह वर्षों की उम्र के भीतर, यानी जब तक बच्चा बारह वर्ष का नहीं होता, बच्चों की आयु के संबंध में निश्चित नहीं हुआ जा सकता, निश्चयपूर्ण ढंग से नहीं कहा जा सकता कि आयु कितनी भोग्य है, कितनी भुक्त हो चुकी है, कितनी आयु है शेष बची हुई। इसलिए जप, होम, चिकित्सा आदि से बालक की रक्षा करनी चाहिए। बारह वर्ष तक बच्चे के लिए दिक्कत। सामान्यतः जन्मकाल में चारों केंद्रों में पापग्रह मजबूत हों, पापग्रह पड़े हुए हों, चंद्रमा उनके साथ युक्त हो जाए तो बालारिष्ट होता है। चारों घरों में पापग्रह हो अगर अपनी बच्चे की कुंडली में, और चंद्रमा पापयुक्त उन्हीं में से किसी के एक के साथ हो जाए, या फिर लग्न और सातवें क्रूर ग्रह युक्त अगर हो और पाप कर्तरी योग में हो, यानी लग्न के दोनों तरफ द्वादश भाव में द्वितीय भाव में पापग्रह हो अथवा सप्तम भाव के दोनों तरफ छठे और आठवें पापग्रह मौजूद हो, या फिर इन दोनों में क्रूर ग्रह बैठे हों सूर्य मंगल, तो ऐसी स्थिति में और अगर चंद्रमा शुभयुक्त नहीं हुआ तो बाल बालक के लिए अरिष्ट होता है। बारह वर्ष तक बच्चे का जीवित रहना, बारह वर्ष उसमें शंका होने लगती है। जन्म काल में अष्टमेश से दृष्ट लग्नेश अस्त हो जाए, अष्टम भाव के स्वामी से देखा जाने वाला लग्नेश सूर्य से अस्त हो जाए तब भी अरिष्टकर होगा। चंद्र राशि का स्वामी, लग्न का स्वामी चंद्रमा अथवा लग्न के दृष्कण का स्वामी निर्बल होकर छह आठ बारह भाव में आ जाए तब भी बालक के लिए आयु रक्षा का उपाय करना चाहिए।
अशुभ ग्रह युक्त अगर पांचवें, सातवें, नौवें, बारहवें भाव में, लग्न या आठवें भाव में स्थित हो, अशुभ ग्रह युक्त होकर चंद्रमा पांचवें बैठा हो, सातवें बैठा हो, नौवें बैठ बैठा हो, बारहवें बैठा हो, किसी पापग्रह के साथ, और आपके कुंडली के सापेक्ष बात होगी, यानी लग्न के सापेक्ष ये बात होगी कि आपकी कुंडली के कारक ग्रह हैं अथवा अकारक ग्रह हैं। लेकिन सामान्यतः मंगल युक्त हो जाए, सामान्यतः शनि युक्त, राहु युक्त, केतु युक्त हो जाए और पांचवें, सातवें, नौवें, बारहवें लग्न या आठवें बैठा हुआ हो तो बालक को अरिष्ट का दोष होता है, बालक रिष्ट। ऐसे अनेक अन्य कुमोक योगों के होने पर भी, इसका मतलब ये कुयोग तो है ही है इस तरह के, और बहुत सारे कुयोग हैं, लेकिन ऐसा कुयोग होने के बावजूद अगर लग्नेश अत्यंत बली हो, लग्नेश षडबली होकर शुभ ग्रहों से युक्त या दृष्ट होकर केंद्र में बैठा हो, तो बालक का ये अरिष्ट भंग हो जाता है। तीसरे, छठे, ग्यारहवें भाव में राहु हो या इन्हीं भावों में शनि और मंगल भी राहु के साथ बैठ या राहु से अलग बैठे हों, तो समस्त अरिष्टों का नाश होता है। बच्चे का की आयु शतायु बच्चों की होती, बच्चा दीर्घजीवी होता है। पूर्ण चंद्रमा हो, गुरु हो, शुक्र हो अथवा बुध, इनमें से कोई भी केंद्र में बैठ गया हो, अगर अकेला बैठा हो, पाप दृष्ट नहीं हुआ हो, तब भी समस्त अरिष्टों का नाश कर देता है। इसलिए अरिष्ट योग बनते भी हैं और अरिष्ट योग जाते भी हैं। हम चर्चा करेंगे, हो गया बालारिष्ट तो क्या करें उपाय, लेकिन उसके पहले जानेंगे सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक इन जातकों के लिए दिन कैसा रहने वाला है। बात शुरू करें सिंह राशि से। सिंह जातकों के लिए अनावश्यक वाद विवाद से आपको दूर रहना चाहिए। ये एग्रेशन लाएगा, क्रोध लाएगा। अदालती मामलों में आपको सफलता मिलती दिखाई पड़ रही है। बढ़े हुए काम के दबाव में आज आपकी व्यस्तता दिन भर बनी रहेगी। निजी संबंधों को आप बिल्कुल समय नहीं दे पाएंगे। अगर आप सिंह राशि के जातक हैं, सिंह राशि के इस समय चौथे भाव में भ्रमण कर रहे हैं चंद्रमा शुक्र और गुरु के साथ में, इसलिए व्यस्तता काफी रहेगी काम को लेकर के। बात करें कन्या राशि की, जिसकी ढैया चल रही है ऑलरेडी। सभी घरेलू मसले, जितने भी घरेलू मसले हैं आपके एक एक करके हल होते चले जाएंगे। वार्तालाप से समस्या का निदान संभव है, समस्या सुलझती दिखाई पड़ रही है। अधिकारियों से कोई परिचय पुराना आपका है, उसका लाभ मिलेगा। शाम तक किसी प्रियजन से किसी अपने नज़दीकी व्यक्ति से, नियर्स एंड डियर्स से मिलने का अवसर प्राप्त होता दिखाई पड़ रहा है अगर आप कन्या राशि के जातक हैं। बात करें इसी के साथ तुला राशि की, धन संबंधी समस्या आपको तंग करेगी, बड़ों की सलाह अवश्य लें, अपनी बेबसी प्रकट ना करें और व्यर्थ के आयोजनों से तुला राशि के जातकों को दूर रहना चाहिए। किसी तरह के आयोजन इस तरह का कृष्ण पक्ष का चंद्रमा दूसरे भाव में उसका रहना आपके लिए ठीक नहीं है। बात करें वृश्चिक राशि की, जहां चंद्रमा मौजूद है आज पारिवारिक तनाव के आसार दिखाई पड़ रहे हैं। क्षीण चंद्रमा आपकी राशि में बैठा हुआ नीच का हो जाता है। वैसे भी आज का आपका दिन, आज का घर परिवार में उलझन भरा रहेगा, लेकिन इन सब के बावजूद जीवन साथी के से संवाद में आपको ताकत मिलेगी। जीवन साथी आपके साथ खड़े होंगे निश्चित रूप से, जो भी हैं पुरुष या महिला, आप दोनों के लिए समान रूप से ये समय आएगा, ऐसा जीवन साथी का साथ मिलेगा। व्यावसायिक जोखिम ना लें, कोई रिस्क लेना चाहते हैं व्यावसायिक तो आज सितारे आपके पक्ष में नहीं है। किसी भी प्रकार का रिस्क रिस्क हो जाएगा वास्तव में, और इसलिए आप बिल्कुल ना लें। बात करें इसी के साथ समय सौभाग्य में अरिष्ट दोषों से, बालारिष्ट दोषों से बचने के लिए, अरिष्ट बचने क्या करें अगर बालारिष्ट है, बच्चे को प्रारंभ में ही मालूम होता है बच्चा बीमार रहने लगता है कई बार, और लगातार बीमार रहता है, तमाम इलाज कराने के बाद भी नई नई तरह की बीमारियां, तो समझ में आता है कि दिक्कत हो रही है। ध्यान रहे, चिकित्सक के पास जाना ही चाहिए और पहला चिकित्सक ही इसका निदान करते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि समझ में नहीं आता, बच्चा ठीक होकर घर आया, फिर बीमार पड़ गया, फिर गया, और ये लगातार बढ़ने लगता है। अगर ऐसा हो रहा है तो कुछ बातें समझ लें। गंडमूल नक्षत्रों में जन्म हुआ है, गंड गंडांत नक्षत्र में मतलब जन्म हुआ है, जहां पर गंडमूल की शुरुआत हो रही है या गंडमूल जहां से खत्म हो रहा है, ऐसा नक्षत्र अगर बन रहा है, अश्विनी में अगर जन्म हुआ है और रेवती में जन्म हुआ है, रेवती का अंत और अश्विनी का प्रारंभ, ये दोनों ही गंडांत गंड प्रारंभ है, इसलिए इन दोनों में अगर जन्म लिया है तो उसकी शांति करानी चाहिए। आश्लेषा मघा में अगर जन्म हुआ है, शांति कराना चाहिए, करानी चाहिए। ज्येष्ठा मूल में हुआ है, शांति करानी चाहिए। ये छह नक्षत्र गंडमूल के हैं, शांति अवश्य करनी चाहिए। तब तक पिता ना देखे संतान को, पहले नहीं देखते थे, आजकल तो गोदी मिलने परंपरा है, लेकिन 27वें दिन उस मंत्र के अभिष्ट संख्या में जप और दान अवश्य हो जाना चाहिए। नहीं तो बाद में फिर बच्चा ऐसा क्यों था, बच्चा बहुत तेज था, बच्चा बहुत कमजोर हो गया है, बच्चा ऐसा हो गया वैसा हो गया, ये सारी बातें केवल कहने सुनने को हो जाएंगी। गंडमूल नक्षत्रों में शांति अवश्य करनी चाहिए। पाप विष चंद्रमा अगर है, पापयुक्त चंद्रमा अगर है तो लजावर्त, लजा व्रत का धारण करना चाहिए और उसके बाद ये शांति के उपाय जो भी छठे, आठवें, बारहवें ग्रह के स्वामी हैं उनकी राशि की वस्तुओं का दान करना चाहिए। बात करें इसी के साथ धनु, मकर, कुंभ और मीन की। धनु जातकों के लिए लेन देन के मामले प्राथमिकता से निपटाएं, दूसरों के भरोसे काम ना छोड़ें। नए प्रयोगों के लिए प्रतिकूल समय है, विरोधियों को अवसर मिलता दिखाई पड़ रहा है। मकर राशि के जातक की बात कर लें अगर हम, तो कला के प्रति रुझान रहेगा आपका। स्थितियों में नए बदलाव के आसार बनते दिखाई पड़ रहे हैं। सामाजिक दायित्व की समझ बढ़ेगी। किसी मित्र का आग्रह आज ना टालें। ग्यारहवें भाव में बैठे हुए चंद्रमा कृष्ण पक्ष के त्रिग्रही योग बनाते हुए आपके लिए सफलता कारक, आपके लिए लाभकारक दिखाई पड़ रहे हैं। बात करें हम कुंभ राशि की। कुंभ जातकों के लिए धन वसूली का अच्छा अवसर है। यानी अगर आपका पैसा मार्केट में फंसा हुआ है, रुका हुआ है, तो आज आप उस पैसे को वसूल करने के लिए घूम सकते हैं, जा सकते हैं। आज आपको लाभ होने वाला है। लेन देन का विवाद सुलझता दिखाई पड़ रहा है कुंभ राशि के जातकों का। कोई ऐसा विवाद जो लेन देन से संबंधित हो और पहले से चला आ रहा है। व्यवसाय का विस्तार करते दिखाई पड़ रहे हैं। किसी प्रियजन से जो शिकायतें हैं आपकी वो दूर होंगी। शिकायतें हो किस तरह की, मदद नहीं करता, बात नहीं करता, फोन नहीं उठाता, फोन नहीं करता, ऐसी तमाम शिकायतें बहुत तरह की, घर नहीं आता, मिलता नहीं, ऐसी शिकायतें आज दूर होंगी आपकी। आप बात करें अंतिम राशि मीन की। मीन जातकों के लिए कई दिनों से अटके हुए काम आपके पूरे होंगे। जो काम बहुत दिनों से रुके हुए थे, लिंगर हो रहे थे, नहीं बढ़ रहे थे, वो पूरे हो दिखाई पड़ रहे हैं। संतान के कार्यों से संतोष मिलता दिखाई पड़ रहा है जातकों को जो मीन राशि के हैं। आज प्रवास टालना ठीक रहेगा। भाग्य साथ नहीं दे रहा है। शाम के बाद कोई बड़ी खबर बनेगी, कोई काम बनेगा आपका और इस खबर से मन उत्साहित होगा, मन प्रसन्न होगा आपका निश्चित रूप से अगर मीन राशि के जातक हैं। बात करें इसी के साथ समय ब्रह्मास्त्र की। समय ब्रह्मास्त्र में जानेंगे जन्म के बाद शिशु लगातार बीमार रहता हो। कई बार ऐसा होता है रोते रोते सांसें फूलने लगती हैं, लगता है बच्चा एकदम बिल्कुल बहुत परेशान हो रहा है और बार बार ऐसा होता है। तो ध्यान रहे, जो काम करना है वो समय ब्रह्मास्त्र की तरह, ये ब्रह्मास्त्र की तरह काम करेगा। अगर आप गुरुवार को छोड़कर जब चंद्रमा बालक की राशि, बालक की राशि से तीसरे, छठे, आठवें, बारहवें भाव में ना हो, यानी अगर बालक की राशि मेष है तो तीसरे नहीं हो, छठे नहीं हो, आठवें नहीं हो, बारहवें नहीं हो, उस दिन से प्रारंभ कर सात दिनों तक सूर्यास्त की तीन घड़ी के बाद, यानी बहत्तर मिनट के बाद नीम के पत्ते लें, पीली सरसों लें, लौंग का धूप जला दें बगल के बच्चे के, माथे पर हाथ फेरते हुए बच्चे के नमो भगवती शिशुवत्सले मोचनी मोचनी स्वाहा, नमो भगवती शिशुवत्सले मोचनी मोचनी स्वाहा, ये धूप जला करके इक्कीस बार इस मंत्र को पढ़ें। सात दिनों तक ये करेंगे तो बच्चे का ये सांस फूलने की बीमारी रोते रोते होने लगती है, इसमें कमी आने लगेगी। जीवन को खुशियों से भरने वाला इस भरने वाले इस तरह के अनेक रहस्य जीवन में ऋषियों के अद्भुत then है। उसका लाभ लेने के लिए जगना जरूरी है, लगना जरूरी है, तभी आप असंभव को संभव कर सकते हैं। इसलिए आप जरूर देखते रहिए समयशास्त्र। आपका समय बेहतर होने के योग बनेंगे और खुशियां आप तक जरूर पहुंचेंगी। चलते रहिए समय के साथ। चरैवेति चरैवेति। नमस्कार।